पूरे देश में 36 गड़ का नाम यदि कहीं अच्छे से लिया जाता है तो ओ है PDS सिस्टम में बेहतर कानूनों को लाने के नाम से लेकिन 36 गड़ में जिस तरीके से PDS सिस्टम याने की रारोजनिक वीत्रन पुराडाली रासन दुकानों को बेहतर संचालन का जिस तरीके से 36 गड़ का एक पहचान बना है उसकी वास्तिक हकिकत क्या है अभी मैं इस वीडियो के माध्यम से बनाना चाहते हूँ क्योंकि मैं स्वयम भी एक BPL परिवार से संबंधित हूँ और मेरे भी नाम से रासन कार्ड बना हुआ है और किस तरीके से 36 गड़ के अंदर 13 लाख जो रासन कार्ड धारी है उनके द्वारा एक बड़ी समस्या को सामने आ रहा है उस पर मैं यह वीडियो बनाई दूँ सरकार के यह कहना है कि जो 36 गड़ के अंदर 13 लाख जो रासन कार्ड बने है और 13 लाख रासन कार्ड में कुछ मैदानी एलाका में दार देते हैं फीलामतर दार कुछ जगा जाना देते जो डाल है ओहर लैका मन के पोस्ण बर बहुत जरूरू है कि लेका मन के पेट में पक लेकिन अभी काहो थे कि सरकार अब धीरे से चना दालना बंद करा थे बंद करके कहा थे कि साथ या सतर रूपया देदूपई साथ प्रश्टाचार के तुझाइश जितनी राशन में है उतनी ही कैश में भी है प्रश्टाचार तो तब भिटेगा जब लोग अपने हकों के बारे में जानेगे अपनी पात्रता के बारे में जानेगे और उसके लिए फिर लड़ेंगे भी कि दुकान में आज तो दाल की बात हो लिए कल चावल की बात होगी है चावल कहेंगे, चावल बंद कर दें, चावल की जगह आप पैसा लेलो और अपने आप बजार में खरीदो अगर ये हुआ, तो फिर जो सरकार चावल खरीदती है किसान से, वो भी बंद हो जाएगा तो दोदों दरफ लोग बाते जाएगे, जो किसान है, जो सरकार को बेच रहे हैं, उसका भी दुपसान होगा तो ये अगर दाल को बिल्कुल छोड़ना नहीं है, हमें कहना है कि दाल तो हम पुरे की लेंगे, साथ में हम तेल की लेंगे, ये जो अभी दाल की लिए लड़ाई शुरू होगी न, उसके अंध में इसकार बेदाई ये होना चाहिए, कि सरकार के राशन दुकान पे चावल क कि दिले, दाल की दिले और तेल के लिए, ठीक है ना, चावल, दाल के साथ साथ हमें खाद्य तेल भी पोशन के लिए चाहिए, मैं सवितार, राइगर, चाथिस गार, इंडिया अनहर्ट के लिए आहिए, आहिए, येप अनहर्ट के लिए, ये दिले, ये तो नहर्ट के लिए।